दिली से आई भारतिय तपोवन आर्थ ग्रुप के निर्देशक सौरब जैन और कलाकाव बबली शर्मा, नेहा प्रजापती, सोनन जैन, मनोज गोंसाई, पबन पाथक सोनु जैन, मैंग स्वर्मा की टीम ने एक बेहब मार्मिक फिल्म की प्रस्तिती दी जैसे देखे कर दर्शकों की आँखे नम हो गई, इसमें फिल्माया गया कि समराज सिकंदर ने किस तरह अपनी ताकत की दम पर सारी दुनिया जी थी और एक जैन मुनी ने जब सिकंदर की म्रत्यू की भवश्वाणी की, लेकिन सिकंदर को इस भवश्वाणी पर विश्वास नहीं हुआ, तो उसने अपनी जवानी ताकत और दौलत पर बहुत नास था, लेकिन समराज सिकंदर को बीमारी ने जकड़ा, तो सैकलो बैद हकीम और सारी दौलत भी काम ना सकी, सिकंदर ने एक एलान किया कि जब तक मेरी म्रत्यू हो जाए, तब मेरे दोनों हाथ अर्थी से बाहर निकाल दिया जाए, जिससे लोगों को भी ग्यान हो कि मनुश्य संसार में खाली हाथ आया था, और खाली हाथ हो जाएगा, बस अपनी द आयो, आप देखे, तुमने माहरा कहा कि पोरस की इच्छे के क्यों नहीं बोला, नाएगा, ये जिससा की उखे हो जाएगा, जाएगा, किया जगाया हो और रहा है अपनी गउसाला के लिए, तो जो आयो जग लोगों हमारे बैठ के जगाय निस्ट कर लेंगे, वो जगाय क लिए मैं अपनी तरफ से और सरकार की तरफ से पूरा प्रियास करता हूं, कि आपको बतलते हूं, गुर्दों के चड़ों में नमत करते हूए विज़ा लेता हूं, समी को, समी संतों को सरसच जनश पर, माताओं को सरसच जनश पर, और हमारे समी सुची विलाज सबा के, जो इच्छा जरूर भूस रहने कहिए महराज बोरू तुम्हारे ज़ा किसी तरह कभी उपार दिया जाये इज्ट रहा हाहा इकर रहुद रहुद यह कर रहुद रहा जाए पाराधर सागर से संभाग व्यूरो विनवजयन की रिपूर्ट सागर से जाँ व्यूरो बिनवजयन की रिपूर्ट झाल झाल